मेरे प्यार बच्चों मेरे प्यार शातियों आप सभी लोगों को मेरे प्यार बगा नमस्कार आज हम सभी लोग इस वीडियो के मात्यों से एक बहुत ही बोरे टॉपिक पढ़ने वाले हैं और इस टॉपिक से संबंदित एक नमबर का प्रॉप जरूरा आता है चैसे बोड एकजाम हो इसे प्रस्ट जरूरा आता है तो मैं इस वीडियो की मात्यम से, आप सभी लोग हूं इस topic को clear कर देना चाहता हम है आए हम लोग लोग इस topic को देखते हैं यह topic हर्मोन्ष जी यह हर्मोन्ष सबसे पहले होता क्या है हर्मोन्ष एक रशायन है हम लोगों की body में पा जाता है यह एक chemical है जो की हम लोग की बाड़ी में आनिमल्स की बाड़ी में पा जाता है और हमारी बोड़ी की ठीक है नियंत्रा और समयने के लिए बहुत ज़ल होगी है हमारी बोड़ी की control और coordination के लिए बहुत ही important है सब्सक्राइब के लिए इसको निकालता कौन है तो इस टॉपिक के लिए जिसको हिंदी क्या करते किसे हैं यह प्रश्ण आता भी है वोड़ इक्जाम में तो उतक की शमूर को ठीक है जी हां ग्रंथी कहा जाता है इस तरह से उतक का समूँ अगर किसी material को किसी सबस्टेंस को किसी पदा को रिलीज करता है तो उसको नोग ग्लाइंड करते हैं और आप लोगों को पता होना चेहे कि ग्लाइंड जो है मुखेता ग्रंथी मुखेता दो प्रडार की होते हैं एंडोक्राइन ग्लाइंड एक्सक्राइन ग्लाइंड जी हां यह को होगया अंतरसरावी ग्रंती और ल Shoutите ओ लेंगे सिव्दि ग्रंफि वोलते हैं हम दो तो कब हुद ग्रंथी वह और हैं प्रस्ट भनते हैं आपको जिए अगर ग्रंति केवल हर्माइज कर रही है क्या रिलीच कर रही है केवल हार्मोन्स रिलीच कर रही है तो इसको अंतर स्रावी ग्रंती या एंडोक्राइन ग्लाइंड बोलते हैं ठीक है और अगर आपकी ग्रंती जो है केवल एंजाइन्स को सिक्रीट कर रही है वीकर निकाल रही है तो इसको क्या बोला जाता है एक्सो होई आपने च्छोटी से बार कि एक कोर्षिन बहुत जबल जब एक और वह सिर्ट के से हैं तो देखा जाए तो mixed gland जो है ठीक है हमारे वे इस बीस ग्लाइंड उसको बोलते है पेंक्रियाश जी है अगनाशय अगनाशय में पेंक्रियाश तो बहुत बड़ी तकश्या की कहा लिजे की ब्रह्मा जी का जो इसको वर्दान मिला जाओ तुम हार्मोन भी रिलीज करोगे औ तो जो ग्रंती हर्मोन और एंजाइन दोनों उलीज करती है उसको बोलते हैं मिस्रिप ग्रंती मिंच्छ ग्राइंट बोलते हैं जो की परियाज ठीक है है यह तो यह सकते हैं तो इस तरह से आप् है करना हो कि समझ चुकर devil Cup in productions गंच्छ करता है कि माद्य माद्य की एक महिला का चित्र आ है 1006 की एक माद्य मुद लोग जीकेंगे सबसे पहले कि जो अंतविक यंज रिलीज करती बवह करती है वह है कुछ तो यहां पे आप देख सकते हैं कि हैं अन्तो स्वावी ग lass यह थूली है in your फिर आप इदर देख सकते हैं यह कि इश को निवकी कहते हैं तो इसका लोकेशन कहां है यह यह अह सकते हैं इसको मांस्ट के देखेम करते हैं आ जी हैं आउट्टू गरंती हम लोग के गले में जो है जो ट्राचीय है उससे लिप्टी होती है गले में इसका लोकेशन है यह यच्छ आतार कि होती है अउटू ग्रंती और देखा जाए तो इसी में पीछे की साइड में यह एक जोडी दर यह परा आऊटो गरंती होती है जिसको आपकी जो है थाइमस गरंती पाय जा रही है और हम लोग आते हैं थोरा सी गर्विटी के नीचे प्रड़त आते हैं पेट वाजे भाग में आते हैं यहां पे आप देख सकते हैं कि इस्टमप होता है झाइक नीचे ना जो आपाससर पैंक्रियास और उसके बाद दो किड्नी होती है कीड्नी के ऊपर जो है यह अधिवरिक गरंती है दोणों किड्नी के ऊपर टोपी जैसे संचना है इसको बोलत यह नहता है मादा जननांगा के मुंख्य आंगातों है साथ में हार्मोन वी रि डिश्वा जिसकते जिए आधेवरिं भ नती हैं अगर जो मेर की वाद दशी हो द haunting यहें है मादा जननन्तंत्र जाह पे नर जननंतर और आएंग आधान है और यह जो मेर का है पुरुष का है ना टेस्टीस जो है जो स्पर्म सुप्राणों बनाता है साथ में क्या बनाता है यह रिलीव करता है मेर हार्मोन टेस्ट शुरॉआं इसलिए यह भी आपका अधिक गरंती है तो मेरे प्यारे शातियों ना मैं आश्र कर रहा हूं कि आप ना करें उनक्रीन की कमी से और उनकी अधिप्तता से और अधिप्ता इसा प्यारे की ही मात्त थ तो सुरुवाद हम लोग करते हैं जो है हाइपो थैलमस से यहां हाइपो थैलमस जो की ब्रेइन में इसका कार है कि कांट्रोल पिटूट्री सिक्रेशन वाड़ी टेंपरेचर एंड सेंटर अफंगर एंड थर्ष्ट तो मेरे प्यारे बच्चों सभी लोग आपको समझ रहे ह है यह जो भी हार्मॉस ड्रीक कर रहे है उस पे सा कट्रोल है हाइपो थैलमंस का कि नाया मस्ट्रजा कर थे है क्योंकि इसक् mess ना सिक्रेशन पर यह कितना हार्मों रिलीज करेंगी कब नहीं उसके कंड्रोल किसका है हाइपोथेलमस का नेक्स है यह बोडी टेंपरेचर को भी कंड्रोल करती है और एक बहुत इंपरेटिन कोश्चिन है जो कि आपका सेंटर आफ हंगर थास्ट मतलब भूख और प्यास का हुआ है भी बो है कि आजेकर अर्लों आघे पड़ते हैं और देखेंगे यह कौन सा यह जिलाय यह कर देखती है जिसे बोड़ी सिलपा वनमें चल्फ करता है मेन जसे रही स्किन होता है अब आई जी हम जो है जो सबसे इंपोर्टेंट ग्रंति है उसको पड़ते हैं प्यूश ग्रंति जिसको बहला जाना जाता है क्यों इसको ँसे गहाता है क्यों कि यह ग्रंति बाकी जो गर्णतियां है हमारी बोडे में उनके स्क्राइब लिजने साल के जहां कि अब जोके से एक ऊप्षन भी होता है जो की राइट सरु होता है विस सभर से हार्मों क्या है क्या विर्श ग्रंति को मांस्टर्टर ने देखा और अब क्या क्या हैं उन के कांद क्या है तो नो मेरे प्छों मैंने इसको इंग्लिस में लिखा है हिंदी में भी लिखना है इडीनो हाइपोफासिस सर्थ क्या मतलब है इस पैसे जा चुकए हैं अडीनों आपकासिस को एंटिरीय और हिच्छी काँ जाता है ठीक है उपर वाला वाग है जब दोनों भाग जो है इंटीर पिटूट्री से सरावित होते हैं, जो हैं, एंटीर पिटूट्री से सरावित होते हैं, जबकि आक्सी टोशीन और वैसोप्रेशीन जो है यह मास्टर गंती के नियरो हार्फासीस मतलब पॉस्टीरियर पुचुट्री से रिलीज होते हैं इन सारी वाधवों का क्या का रहे हैं तो जो फार्मों है नाम से है इसे हमारे बॉडी का जो है ग्रॉध होता है तो देखे लिए होता है तो हमारे बॉडी में ढिखे अगर ग्रोध प्रम जो यंगा हेल्मित तो वे ग्रोध अश्चारे का मार्ट हो जएका वहाँ है कंडू सब्साहे UK और आद प्रोब्राइब क्वाइब प्रोडियों पॉटेश्टेश्ट में यह तो टिक है सब्सक्राइब यह ब्रद इस तरव से यह हर्मोन इस तरव होता है ना बिचुची से और जया करके जो ब्रणाज अधी करता है कि तुम अधीक्रणती करता सब्सक्राइब करता है और साथ में यह जो है जो फीमल की बाड़ी में जो फीमल से उसके बाड़ा है और यह हमारे बोड़ी में जो है जो इसे लोगों में इसको देखा निव्रो हाइपो फार्शिस से और वैसो प्रशिन से कायो को देखते हैं आक्सी थोसीन तोjust TRA allowed totally a child कोरा जो फ्रेंबरी में जेज़ ऑसकी वज़े से कॉझ साथart तब अब करना ही वह फिलेब्री आसानी से का भी सब्सक्रयरह नाइस पुरी में इसका काम में भी मीमें बी शौन की तरह के भी है उए सब्सक्रीव करता है और प्लबोडी के कारह को बहुत सीяет क Muscans कार्ड को देख पर देख हैँ तेया ना माश्रमा को परमरण से सब्सक्राइब देख प्रपर होनाचिए। फौज यूटिण हरम्मे नमत को खाने चाहिए ॄक्णल्ट भिश्चन अगर प्रोकर्ट्री तो अगर जाती है और इसको हम लोग करते हैं धेना रोग करते हैं करते हैं और यह हमारे बोड़ी में कैल्सियम आयन को कंट्रोल करता है फिर आगे देखने हम लोग थाइमस ग्लाइड है यह थाइमस ग्लाइड जो है यह थाइमोजीन हार्बोन इलिच करते हैं और यह थाइमोजीन हार्बोन जो है हमारे बोड़ी में लिंपोसाइड के पॉमिशन को स्टिमूलेट करता है लिंपोसाइड तो आप जाते हैं हमारे इमिनेटी से हमारे रिलेटेड है अब आजे हम लोग चलते हैं किड्नी के पास अभी अगनाशे रहने लेते हैं किड्नी के पास जो है आप जो अधिम इग्रंथी है इसी को जो रहा है किया कहा जाता है इसी को अठनी को या करते हैं और अधिम अधिम उन्थी को क promise कतेते हैं तो कि बचैटी में दो पालों दोनों हार्मोन्स रληिज क्या है आडेनलीन और नॉर इमर्जनसी हार्मोन्स देते हैं जो हमारे बोड़े को जो है आयमर्जनसी हार्मोन्स है जे त्रेस, इमोशन और हमारे बोड़े के दवराण handled ईही तो हेँ हमारे बोड़े का शाक्त देते हैお願い परiva Switzerland हमारी बॉड़ी को कंच्रोल और एक लीज करते हैं तो आगे मादा आप देख रहा है तो इस लिए है क्योंकि यह मादा का ही फिगर है तो इसमें जो ओवरी है यह यह थो पनाती ही है लेकिन सांट में हार्मोन स्पीरिश करती है जियां कौन सांट में रिलीश करते हैं अस्ट को इस विक्षित करना हो गार डिखेंगे कि अगर यह मेज अगर ती तो जाइख ली बात है इसको क्या बात है और टेस्टिस कते हैं और इसे ना जो जो में करेक्टर जो सेक्स्टर करेक्टर होते हैं उसके लिए जिमिधाप होता है और अब प्यारक्षाति हुआ ना उस तपस्थ्री के बारे में बारेंगे इप्रभ्माजी गत्ता पी तपस्थ्याक किया जिससे उसको वर्दान विडा के तुम ॥ार्वों प्रिदी करो एं लेकिन अब लोग इस दोरान इसके हार्मों के बारे पढ़े से पंक्रियास जो है और इसमें तीन प्रोटायर की कोशिखाय होती है न आलपा सेल्स, बीटा सेल्स और डेल्टा सेल्स होती है अदुपाल से जो है इंसुलीन रीलीज होता है और पिटेटा से जो है ग्लुकोस ज्यादा हो जाता है तो यह क्या करता है वाटर इंसुलीन पॉम में उसको चन्वर्ट करता है जिसको हम लोग ग्लैकोजन कहते हैं जो है तो इस सवह से हमें सुभर से जो है ईडाँटीज्छ से जो है बचाता है लेकिन अगर मानलीकें जो है हमारे बोडी में सुभरलेवर कम हो गया तो उस दोरान ढूर्स हई है यह ग्लाइकोजन को वापस ग्लूकोज में चेंज कर देता है प'Tयकर कहतं खुक्राइब में आशा करता हूं कि आम लोगोंने आधि इस टॉपिक को कि को बहुत अस्तिश पस्ट देखा होगा और आरे इस चैनल पे जो है नए वीवर्स हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें वीडियो को शेर भी करें शो बहुत बहुत धन्यवाद